Hello दोस्तों, एक बार फिर से नया वीडियो पे आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Technical Extension, मैं हूं आपका दोस्त Subrata. दोस्तों, मेरा लास्ट जो वीडियो था वो वीडियो था wordpress इंस्टॉल के ऊपर। आप सीख गए हैं कि wordpress कैसे इंस्टॉल किया जाता है एक होस्टिंग सर्वर में। अगर आप लोग मेरा वीडियो देख के सीख गए कि कैसे डोमेन खरीदना है, कैसे होस्टिंग खरीदना है, उसके बाद हमने दिखाया है कि कैसे आपको wordpress इंस्टॉल करना है आपका वेब सर्वर में। वेब सर्वर में यानी web hosting सर्वर में इंस्टॉल करके आप लोग wordpress इंस्टॉल करने के बाद आप लोग कोई भी वेबसाइट बना सकते हैं या ब्लॉग बना सकते हैं। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि अगर मान लीजिए wordpress इंस्टॉल करने के बाद आपका कोई समस्या हुआ है, तो अगर आपको uninstall करना है, uninstall मतलब यहाँ से हटाना है web hosting सर्वर से, जो आप इंस्टॉल किए उसको uninstall करना है यानी हटाना है, तो आपका डोमेन नेम के साथ आपका जो होस्टिंग कनेक्टेड किया हुआ है तो वो होस्टिंग से आपको अगर हटाना है wordpress को तो कैसे हटाएंगे, इसके लिए वीडियो है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। वीडियो में अगर कोई प्रॉब्लम आए आपको समझने में तो जल्दी से मेरा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम कोशिश करेंगे आपका हर कमेंट का रिप्लाई देने के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये जो आपके सामने देख रहे हैं ये namecheap का पैनल है। namecheap का पैनल में मेरा यहाँ पे अकाउंट पे जितना भी अकाउंट है, जितना भी डोमेन नेम के साथ कनेक्टेड किया हुआ है यहाँ पे, वो हर एक डोमेन नेम यहाँ पे आपका शो हो रहा है। तो हम लोग चले जाएंगे होस्टिंग लिस्ट पे। होस्टिंग लिस्ट पे जैसे ही जाएंगे, हमारा यहाँ पे जो होस्टिंग लिया हुआ है वो आपके सामने दिख जाएगी। देखिए दोस्तों, quadronic technology dot com पे मेरा स्टेलर प्लस प्लान पे होस्टिंग लिया हुआ है। तो यहाँ से हम लोग चले जा रहा है CPanel में। अगर मेरा आप लास्ट होस्टिंग का वीडियो देखे हैं तो आपको वहां पे पता चल जाएगा कि CPanel एक्सेस का दो तरीका होता है, हर एक पैनल के हर एक तरीका होता है। यहाँ पे जैसा ऐसे CPanel में जा सकते हैं हम लोग, कई जगह पे और है, hostgator ट्राई कीजिए या godaddy ट्राई कीजिए, वहाँ पे ऐसा होता है कि डोमेन नेम के बाद फ्रंट स्लैश CPanel देके भी आपको CPanel एक्सेस मिलता है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए मेरा कहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है पहले वो हम आपको दिखा देते हैं। फाइल मैनेजर पे चले गए। फाइल मैनेजर पे जाने के बाद यहाँ पे देखिए demo dot technical extension dot com जो है, यहाँ पे देखिए ये wordpress इंस्टॉल किया हुआ है। और दोस्तों ये जो wordpress इंस्टॉल किया है वो Softaculous से इंस्टॉल किया हुआ है। ये जो Softaculous ऐप इंस्टॉलर है यहाँ से किया हुआ है। यहाँ पे चलते हैं, Softaculous का जो पेज ओपन होगा वहां पे आपको ऊपर में तीन बटन दिखेगी, इंस्टॉलेशंस, आउटडेटेड इंस्टॉलेशंस और बैकअप। तो दोस्तों हम लोगों को जाना है इंस्टॉलेशंस पे, और यहाँ पे जो आपको बटन दिख रहा है, wordpress का आइकन दिख रहा है, जूमला का आइकन दिख रहा है, यहाँ से क्लिक करके आप लोग इंस्टॉल कर सकते हैं। ओके, जो मेरा लास्ट वीडियो में आप लोग देखे हैं। तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन पे हम लोग चलेंगे। इंस्टॉलेशन पे क्लिक करने के साथ साथ आपको यहाँ पे दिख जाएगी कि दो जगह पे आपका इंस्टॉल किया हुआ है Softaculous से। एक है demo dot technical extension dot com और एक हो गया हेडलाइंस डॉट डिजिटल। तो दोस्तों ये जो demo dot technical extension dot com है, यहाँ पे wordpress जो इंस्टॉल किया हुआ है, यहाँ पे जो wordpress इंस्टॉल किया हुआ है उसको मेरे को uninstall करना है। तो हमको उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे देखिए sort by domain script installation time, बहुत सारा शॉर्ट लिस्ट दिया हुआ है। तो यहाँ से हम लोग देखिए एक क्रॉस वाला बटन दिख रहा है जिसको बोला जा रहा है रिमूव। ओके, तो यहाँ पे जो है ये Wordpress इंस्टॉलेशन का यहाँ पे देखिए स्क्रिप्ट इंस्टॉलेशन बोल के दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए, ये देखिए, ये हो गया manage your installation with WordPress manager. यहाँ पे जो आइकन दिया हुआ है यह है क्रिएट स्टेजिंग, डुप्लीकेट यानी क्लोन, उसके बाद दिया हुआ है बैकअप, उसके बाद है रिमूव, उसके बाद है एडिट। ओके, तो हमको रिमूव करना है तो सिंपल से हमको क्या करना है, इसको सिलेक्ट करके हमको इसको रिमूव बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप रिमूव बटन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देखिए ऊपर में ऑप्शन आ रहा है remove directory, remove database, remove database user और नीचे में यहाँ पे Wordpress का डिटेल्स दे रहा है। तो ये अगर आप uninstall करोगे तो दोस्तों ये जो डेटाबेस नेम दिख रहा है, डेटाबेस यूजर दिख रहा है, ये सब कुछ चीज एक साथ डिलीट हो जाएगा। यही होता है Softaculous से इंस्टॉल करने का फायदा। और मैंने जो आपको कस्टम इंस्टॉलेशन दिखाया हूं उसके लिए बहुत आसान सा चीज है दोस्तों। अगर आप CPanel में गए हैं और ये demo dot technical extension dot com यानी जिस फोल्डर में आप लोग इंस्टॉल किए उस फोल्डर से जाके यहाँ पे पहले इसको सिलेक्ट कीजिए और स्क्रॉल करके नीचे आके शिफ्ट दबाते हुए, आपका कीबोर्ड से शिफ्ट दबाते हुए नीचे पे क्लिक किए। यहाँ पे कंट्रोल काम नहीं करता है तो आप शिफ्ट दबा के आप हर एक चीज को सिलेक्शन करते हुए डेल जब भी प्रेस करेंगे तो ये ऑप्शन आएगा। ये ऑप्शन में आपको इसको इनेबल कर देना होगा, skip the trash and permanently delete the files, और उसके बाद कंफर्म करने से आपका डिलीट हो जाएगा। मैनुअली कैसे आप Wordpress को इंस्टॉल कर सकते हैं Softaculous को छोड़ के, उसका भी वीडियो मेरा चैनल पे है, आप लोग जाके देख, देख सकते हैं, या तो मेरा आई बटन पे आपको दिख जाएगी। तो इसको करते हैं कैंसिल दोस्तों, और यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं रिमूव इंस्टॉलेशन पे। जैसे ही आप रिमूव इंस्टॉलेशन पे क्लिक करेंगे तो ये मैसेज बॉक्स आपके सामने दिख जाएगी, दिस एक्शंस आर इरिवर्सिबल, मतलब ये कभी वापस नहीं आ सकता, यानी अंडू नहीं होगा। जिस तरह से हम लोग अंडू के काम करते हैं वो अंडू यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, यानी रिवर्स नहीं किया जा सकता है। Are you sure you want to remove this installation, यहाँ पे क्लिक करना होगा ओके पे। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए चेकिंग द सबमिटिंग डेटा और रिमूविंग Wordpress लिखा हुआ है, यानी Wordpress अभी रिमूव हो गया। यहाँ पे देखिए the installation was removed successfully. तो यहाँ पे हम लोग रिटर्न टू ओवरव्यू में जाएंगे और यहाँ पे हम लोग एक बार demo dot technical extension dot com पे क्लिक करके देख लेते हैं कि प्रॉपरली ये रिमूव हुआ कि नहीं। ये दोस्तों प्रॉपरली रिमूव हो चुका है। यहाँ पे हम लोग एक बार करते हैं गो और उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्लिक करते देखिए अभी फोल्डर आपको दिख जा रहा है, ये तीनों फोल्डर है। ओके, ये तीनों फोल्डर को आप डिलीट भी कर सकते हैं, नहीं भी डिलीट कर सकते। अगर आपको डिलीट करना है तो सेम प्रोसेस से राइट क्लिक करके डिलीट, स्किप द ट्रैश और कंफर्म, ये करते ही आपका Wordpress uninstall हो गया। अभी हम लोग चलेंगे फिर इसको बंद कर देंगे और Softaculous ऐप इंस्टॉलर पे जाएंगे। देखिए Softaculous ऐप इंस्टॉलर पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए आउटडेटेड इंस्टॉलेशन वही था, तो वो अभी यहाँ पे शो नहीं हो रहा है फिलहाल। और यहाँ पे इंस्टॉलेशन एक ही दिख रहा है जो है हेडलाइंस डॉट डिजिटल। ये है दोस्तों हेडलाइंस डॉट डिजिटल, आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे न्यूज़ का हेडलाइंस हम लोग अपडेट करते हैं। ये वेबसाइट बहुत आपका फायदेमंद है, पूरा न्यूज़ पढ़ने का दरकार नहीं, सिर्फ हेडलाइंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों ये था Wordpress uninstall करने का वीडियो। दोस्तों ये प्रॉपर uninstall अगर नहीं होता है तो आपका दिक्कत होता है, जब बाद में अगर आप Wordpress इंस्टॉल करते हो तो आपका Wordpress में कोई भी फाइल अगर पुराना फाइल होगा तो आपका मिसमैच हो सकता है, उसके कारण आपका फाइल कुछ करप्ट भी हो सकता है, प्रॉपरली आपका थीम काम नहीं कर सकता है। तो इसीलिए uninstall का ये वीडियो था।
आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए जल्दी से लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिए। अगर आप नए हैं चैनल पे तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरा हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।